मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव में बीजेपी की आंधी ही नहीं बल्कि सुनामी चली। इस सुनामी की चपेट में आकर कांग्रेस पूरी तरह से मध्य प्रदेश में साफ हो गई, लेकिन बीजेपी के अंदर जहां कई नेताओं का इसका फायदा हुआ तो कुछ ऐसे भी नेता रहे जो शिवराज सरकार में और पीएम मोदी के कैबिनेट में लंबे समय से मंत्री रहे, लेकिन जनता ने बीजेपी के प्रचंड लहर में भी उनको स्वीकार नहीं किया और इन मंत्रियों के जीवन की सबसे बड़ी हार जनता ने उनको दे दी। शिवराज सरकार के 13 मंत्री बीजेपी की लहर के बावजूद चुनाव हार गए तो वहीं एक केंद्रीय मंत्री और एक सांसद भी अपना ये चुनाव हार गए। बीजेपी में शिवराज सरकार में ये वो मंत्री हैं जो अपना चुनाव हार गए। बीजेपी में शिवराज सरकार में ये वो मंत्री हैं जो अपना चुनाव हार गए। दतिया से डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा, हरदा से कमल पटेल, बमोरी से महेंद्र सिंह सिसोदिया, बड़वानी से प्रेम सिंह पटेल, अटेर से अरविंद सिंह भदौरिया, बदनावर से राजवर्धन सिंह दत्तीगांव, बालाघाट से गौरी शंकर बिसेन, ग्वालियर ग्रामीण से भारत सिंह कुशवाहा, अमरपाटन से राम खेलावन पटेल, पारसवाड़ा से राम किसारे नानो कांवरे, पोहरी से सुरेश धाकड़, खरगापुर से राहुल सिंह लोधी। इसके साथ सतना से सांसद गणेश सिंह भी कांग्रेस प्रत्याशी सिद्धार्थ कुशवाहा से 4000 से अधिक वोटों से ये चुनाव हार गए। और सबसे ज्यादा चौंकाया केंद्रीय मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते की हार ने। निवास सीट पर फग्गन सिंह कुलस्ते को कांग्रेस प्रत्याशी चैन सिंह वरकड़े ने लगभग दस हजार वोटों से ये चुनाव हरा दिया है। नरोत्तम मिश्रा दतिया में लंबे समय से चुनाव जीत रहे थे, लेकिन दतिया के लोकल नहीं थे। डबरा सीट छोड़कर 2008 से दतिया सीट पर चुनाव लड़ना शुरू किया था, लेकिन जीतते रहे, लेकिन हार जीत में पेंच फंसाया कांग्रेस प्रत्याशी राजेंद्र भारती ने। और इस बार राजेंद्र भारती का निशाना आखिरकार लग ही गया और इस बार नरोत्तम ये चुनाव हार गए। नरोत्तम का लगातार विवादों में रहना, हर घटना को धार्मिक रंग देना, स्थानीय विकास कार्यों को लेकर लोगों की नाराजगी को दूर ना कर पाना, दतिया में सहज उपलब्ध ना होने जैसी बहुत सी ऐसी बातें थी जो उनकी हार की वजह बने हैं। कमल पटेल जो हाल नरोत्तम मिश्रा का दतिया सीट पर हो गया था, वहीं हाल शिवराज सरकार के कृषि मंत्री कमल पटेल का हरदा सीट पर हुआ था। उन पर भूमाफियाओं को संरक्षण देने, जमीनों पर कब्जा करने, पावर का मिसयूज करने जैसे आरोप कांग्रेस पार्टी द्वारा लगाए गए। उनके बेटे का सोशल मीडिया पर लोगों को धमकी देने का वायरल मैसेज भी लोगों को ठीक नहीं लगा, जिसके बाद बेटे पर एफआईआर भी हुई। कमल पटेल पूरी तरह से एंटी इनकम्बेंसी का शिकार हो गए। वहीं अरविंद भदौरिया चंबल के भिंड जिले की चर्चित अटेर सीट पर लंबे समय से अरविंद भदौरिया की अदावत कटारे परिवार से चली आ रही थी। पहले स्वर्गीय सत्यदेव कटारे जो कांग्रेस पार्टी के कद्दावर नेता थे और नेता प्रतिपक्ष भी थे, उनके सामने चुनावी अदावत चलती रही और अब उनके बेटे हेमंत कटारे से उनका राजनीतिक द्वंद्व चल रहा है। चुनाव को लेकर अटेर में बहुत कुछ ऐसा हुआ जिसे ठीक नहीं कहा जा सकता। यहाँ जातिगत समीकरणों ने भी अरविंद भदौरिया के खिलाफ माहौल बना दिया था, जिसके बाद उनको बड़ी हार हेमंत कटारे से मिली। राजवर्धन सिंह दत्ती गांव, इनके खिलाफ भी क्षेत्र में एंटी इनकम्बेंसी काम कर गई। एक महिला का वीडियो जमकर कुछ समय पहले वायरल हुआ था, जिसमें महिला ने खुद को राजवर्धन सिंह दत्ती गांव का करीबी बताया था और उनके बारे में अपशब्द भी बोले और उनके नाम की धमकी तक दी। ये सब देखकर दे क्षेत्र की जनता में राजवर्धन सिंह दत्ती गांव की छवि को काफी नुकसान पहुंच चुका था। सिंधिया गुट से आने वाले राजवर्धन सिंह दत्ती गांव अपने खिलाफ फैले अंडर करंट को सही समय पर पहचान नहीं सके और जिसका खामियाजा उनको हार के रूप में झेलना पड़ा है। गौरीशंकर बिसेन बालाघाट में गौरीशंकर बिसेन ने माहौल तो खूब बनाया, पहले बेटी को टिकट दिलाया और फिर उसे बीमार बताकर खुद ही नामांकन फॉर्म भर दिया। गौरीशंकर कई बार अपनी गतिविधियों से बीजेपी को ही परेशान करने में लगे थे, चूंकि ये महाकौशल का इलाका है और कमलनाथ का प्रभाव बालाघाट तक है और जिस कारण भी गौरीशंकर को हार का सामना करना पड़ा है। फग्गन सिंह कुलस्ते, केंद्रीय मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते बड़ा आदिवासी चेहरा माने जा रहे थे, लेकिन उनके चुनाव कैंपेनिंग के दौरान ही उनके खिलाफ निवास क्षेत्र में विरोध सामने आने लगा था। उनके जनसभाओं तक में लोग नहीं आ रहे थे और तभी से लग रहा था कि फग्गन सिंह कुलस्ते का चुनाव फंस सकता है और ऐसा ही हुआ, बड़ी हार कुलस्ते की हुई।